तो दोस्तों ये है Realme Techlife Buds T hundred earbuds और आज का हमारा टॉपिक है how to use Realme Techlife Buds T hundred earbuds, यानी कि इसको कैसे यूज़ करते हैं, कैसे इस्तेमाल करते हैं, इसके ईयरबड्स के टच कंट्रोल के क्या क्या फीचर्स है। तो गाइज़ आज के इस वीडियो में आप सबको पूरा डिटेल के साथ समझाने वाला हूँ Realme Techlife Buds T hundred के फीचर्स के बारे में और कैसे यूज़ करते हैं। तो गाइस सबसे पहले हम इसके चार्जिंग केस के बेसिक फीचर्स के बारे में जानेंगे। तो इसको चार्ज करने के लिए आप सबको यहाँ नीचे की साइड में टाइप सी का पोर्ट मिल जाता है। तो सिंपल हमने इसके चार्जिंग केस को चार्ज करना होता तो हमने यहाँ पे टाइप सी चार्जिंग केबल को इसके साथ कनेक्ट करेंगे तो यहाँ पे आप सबको एलईडी लाइट फ्लैश करना स्टार्ट हो जाएगा। तो इसका मतलब हमारा जो चार्जिंग केस है वो चार्ज हो रहा है। और जैसे ही आपका जो ये एलईडी लाइट है वो फ्लैश करना बंद हो जाएगा, स्टेबल हो जाएगा, तो इसका मतलब आपका जो चार्जिंग केस है वो फुली चार्ज हो गया। तो दोस्तों इस ईयरबड्स में आप सबको गूगल फास्ट पेयरिंग का भी ऑप्शन मिल जाता है। तो उसमें होता क्या है, जब आप इसके चार्जिंग केस को ओपन करते हो तो आपके जो डिवाइस है उसमें आप सबको ब्लूटूथ सेटिंग में जाना नहीं पड़ता, आपके मोबाइल के स्क्रीन पर ही इसका पॉपअप आ जाता है, वहाँ से आप इसको सिंपली कनेक्ट कर सकते हो। इसको गूगल फास्ट पेयरिंग का ऑप्शन कहते हैं। तो मैं आप सबको एक बार सामने करके दिखाता हूँ। तो गाइस ये देखिए, यहाँ पे मैं इसके चार्जिंग केस को ओपन करता हूँ और यहाँ मोबाइल स्क्रीन में आप देखोगे तो फ्रंट में आप सबको Realme Techlife Buds T hundred का आप सबको ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। और जस्ट हमने यहाँ पे कनेक्ट के ऊपर क्लिक करके इस ईयरबड को हम कनेक्ट कर सकते हो बिना ब्लूटूथ के अंदर में जाए हुए। तो यहाँ पे हमारा जो ईयरबड है वो कनेक्ट हो रहा है और कुछ टाइम वेट के बाद तो यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पे हमारा जो डिवाइस है वो कनेक्टेड हो चुका है। और इसके बाद अब आपको करना क्या, सिंपल इसके चार्जिंग केस में से इसके ईयरबड्स को हमने बाहर निकाल के यूज़ कर लेना। और यूज़ करने के बाद जब आप इस ईयरबड को वापस इसके चार्जिंग केस में रख देते हो, तो यहाँ पे मैं इसको एग्जांपल के यहाँ पे आप सबको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे जैसे आप इसके चार्जिंग केस में रख देते हो और रखने के बाद जब आप जब आप इसके चार्जिंग केस को बंद कर देते हो तो आपका जो ईयरबड है वो ऑटोमेटिक डिस्कनेक्ट होकर ऑफ हो जाता है और चार्जिंग मोड पे आ जाता है। आपका जो ईयरबड है वो चार्जिंग केस में रखे रखे ही चार्ज होना स्टार्ट हो जाता है। इसके बाद अब हम Realme Techlife Buds T hundred earbuds के टच कंट्रोल के फीचर्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप सबको लेफ्ट वाले बड्स में और राइट वाले बड्स में जो टच कंट्रोल का जो फीचर्स है वो बिल्कुल डिफरेंट आता है। तो सबसे पहले मैं आप सबको इसके राइट साइड के ईयरबड्स के टच कंट्रोल के फीचर्स में बताता हूँ। तो गाइज़ इस पर अगर आप सब डबल टैप करते हो तो म्यूज़िक को प्ले और पॉज कर सकते हो, और सेम जब आप कॉलिंग में आते हो तो डबल टैप करने से कॉल को रिसीव और रिजेक्ट भी कर सकते हो। और अगर आप सब इसके ऊपर तीन बारी टच करते हो तो आप म्यूज़िक को नेक्स्ट कर सकते हो, और अगर आप सब इसके ऊपर टच एंड होल्ड करके रखते हो तो वॉल्यूम को हाई कर सकते हो। और अब हम बात कर लेते हैं इसके लेफ्ट साइड के ईयरबड्स के ऊपर। तो गाइस इसमें भी आप सबको सेम डबल टच करने से आप म्यूज़िक को प्ले पॉज कर सकते हो, और सेम डबल टच करने से आप कॉल को रिसीव और रिजेक्ट भी कर सकते हो। और अगर आप सब इसके ऊपर ट्रिपल टच करते हो, तीन बारी टच करते हो, तो आप सॉन्ग को जो प्रीवियस कर सकते हो। एंड इसके ऊपर आप अगर आप टच एंड होल्ड करके रखते हो तो वॉल्यूम को कम कर सकते हो।
और अगर आप सब अगर दोनों ही ईयरबड्स के ऊपर टच एंड होल्ड करके रखते हो तीन सेकंड के लिए तो आप सब गेम मोड को ऑन कर सकते हो। और सेम अगर आप तीन सेकंड के लिए टच एंड होल्ड करके रखते हो दोनों ईयरबड्स को तो गेम मोड को ऑफ भी कर सकते हो। तो गाइस ये जो टच कंट्रोल के फीचर्स है वो आप अपने इस Realme link application के थ्रू चेंज भी कर सकते हो, यानी कि कस्टमाइजेशन भी कर सकते हो। तो गाइस अब हम बात कर लेते हैं Realme Techlife Buds T hundred earbud को रीसेट कैसे करते हैं। तो गाइज इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया हुआ है जिसका जो लिंक है मैं आप सबको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप सब जाओ तो उसको देख सकते हो और इसके जो प्रॉब्लम है उसे आप रीसेट करके सॉल्व कर सकते हो। तो गाइज अगर आप सबको Realme Techlife Buds T hundred earbud से रिलेटेड और भी कुछ मुझसे पूछना हो तो नीचे कमेंट कर सकते हो, मैं आप सबका रिप्लाई जरूर करूंगा। और अगर आप सबको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर देना और अगर आप सब हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर देना, क्योंकि मैं ऐसे लेटेस्ट गैजेट से रिलेटेड वीडियो लेकर आता रहता हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए बस इतना ही।